जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने channel E P S by Preeti Singh पर। दोस्तों, आप सभी को पता है मैं यूपीएससी, PCS जितने भी स्टेट लेवल के उनकी तैयारी करा रही हूँ सबको। मैं जैसे करंट अफेयर करा रही हूँ, तो एक स्टूडेंट का मैसेज था कि मैम वो यूपीएससी कर रहे हैं, तो उनका मैसेज था कि मैम आप हमें जैसे दैनिक जागरण हम हिंदी मीडियम के लिए पढ़ते हैं, तो वो हिंदी मीडियम से यूपीएससी कर रहे हैं। आपको पता है ये चैनल मेरा हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए ही है स्पेशली, बाकी इंग्लिश वाले भी अगर वो हिंदी को अच्छे से समझ पाते हैं, क्योंकि क्वेश्चन तो आप इंग्लिश में अपने खुद भी ट्रांसलेट करके कर सकते हैं, तो वो उनके लिए भी हेल्पफुल है। लेकिन उनका मैसेज था कि मैम जैसे दैनिक जागरण हम यूपीएससी के लिए पढ़ते हैं हिंदी मीडियम वाले, तो उनका था कि मैम आप दैनिक जागरण का जो डिटेल एनालाइज है वो करवाएं। तो दोस्तों वो कराने में भी मुझे कुछ नहीं है, क्योंकि मैं खुद दैनिक जागरण पढ़ती हूँ अपना यूपीएससी और PCS के लिए, तो मैं दैनिक जागरण भी आपको करा दूंगी। अभी ये भी मैं जैसे न्यूज़ चर्चा में रहती है तो उन्हीं से, से उन्हीं से मैं क्वेश्चन फ्रेम करती हूँ। लेकिन अगर ऐसा है आप लोग मेरे को कमेंट करके बताना कि मैम उसमें हम क्या करेंगे। जैसे दैनिक जागरण में हर दिन आपको पता है कि पाँच से सात खबरें बहुत महत्वपूर्ण होती है, चाहे वो इंटरनेशनली हो या नेशनली हो, या फिर कोई जैसे इकोनॉमी का पार्ट हो गया, या फिर अपना ये ज्योग्राफी से रिलेटेड कोई आर्टिकल है, जैसे अभी चक, चक्रवात चल रहे हैं, तो <clears throat> अगर आप ऐसा चाहते हैं कि मैं छः सात टॉपिक लूँ और उसे बोर्ड पे एकदम अच्छे से डिटेल में समझाऊँ, तो दोस्तों सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट करके बताएं। देखो यही होता है, जैसी आप डिमांड करेंगे वैसी मैं चीज़ों को आपको समझा दूंगी। तो जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे तो मुझे पता नहीं चलेगा। अभी मैं क्वेश्चन के फॉर्म में इसलिए करवाती हूँ कि बच्चे अपने याद करते हुए चले। अगर आप डिटेल में चाहते हैं, क्योंकि आपको पता है जो यूपीएससी है और PCS है ये डिटेल में ही डिमांड करती है। यूपीएससी का मैं बताती हूँ आपको, उस, उसका तो मतलब हमें अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो जो भी जैसे नेशनली इंटरनेशनली खबर खबरें हैं तो आपको उनके बारे में संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। PCS लेवल में आते तो चीज़ें फैक्चुअल हो जाती है। तो जैसे अगर मैं दैनिक जागरण का एनालाइज आपको कराऊंगी तो मैं सारी चीज़ें जैसे अपने यूपीएससी में सारे पॉइंट्स लिख लूँगी, लेकिन समझाऊंगी पॉइंट्स में ही, ऐसे नहीं कि खबर ले ली और पूरी यहाँ पर छाप दी, वो तो फिर आप खुद ही पढ़ सकते हैं। तो मैं जैसे कोई भी खबर है, जैसे अभी भारतीय समुद्री तटों को, दो समुद्री तट हैं उनको ब्लू फ्लैग मिला है, तो वो कहाँ पर लोकेटेड है, क्यों ये ब्लू फ्लैग दिए जाते हैं, तो ऐसे करके मैं पूरे पॉइंट में आपको समझा दूंगी। वो सिर्फ ना आपको यूपीएससी में हेल्प करेगा, बल्कि जितने भी अदर PCS हैं उनमें भी हेल्प करेगा। तो दोस्तों आज आप मुझे अधिक से अधिक कमेंट करके बताएं कि मैम आप या तो ऐसे क्वेश्चन के फॉर्म में सही करा रहे हैं, या फिर आप हमें जो भी दिन में चर्चित खबरें होती हैं उनका आप हमें डिटेल एनालाइज करवा दें, तो मैं वो भी करा दूंगी। तो दोस्तों वो आपकी कमेंट पर निर्भर करेगा कि मुझे कल कैसे क्लास लेनी है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर की क्लास। मैंने लिया है दोस्तों आज का पहले क्वेश्चन है, सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहाँ पर उत्तर भारत के पहले फर्स्ट डाटा सेंटर का उद्घाटन किया। क्या है दोस्तों पहला क्वेश्चन? सीएम योगी आदित्यनाथ ने, आपको पता है योगी आदित्यनाथ कहाँ के सीएम है? ये हैं अपने उत्तर प्रदेश के। तो दोस्तों ये क्वेश्चन किसके लिए महत्वपूर्ण हुआ? क्योंकि डाटा सेंटर का उद्घाटन किया है इन्होंने पहले, तो ये यूपी पीसीएस स्पेशल का क्वेश्चन हो गया। तो आप इसको अच्छे से बैठा लेना माइंड में, ये यूपी पीसीएस में पूछा जा सकता है जो अपना जून में प्री है। तो कै, कैसे क्वेश्चन है दोस्तों? सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहाँ पर कहाँ पर उत्तर भारत के पहले, मैंने आपको हर करंट अफेयर में बताया कि कहाँ से महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं। दोस्तों जो ये पहला होता है ना, पहला ये पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, पहला कुछ भी पहला होता है तो वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है हर एग्ज़ाम के लिए। जैसे ये पहला डाटा सेंटर खुला है, ये कहाँ पर खुला है, तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आ, मैंने आपको हर वीडियो में यही बताती हूँ कि जितने स्टेट पीसीएस है दोस्तों वे ऑलमोस्ट उनका सिलेबस सेम होता है, लेकिन जो वहाँ की स्पेशल चीज़ें होती हैं जैसे जोग्राफ जोग्राफिकल जो कंडीशंस होती हैं वो हर स्टेट की अपनी अलग होगी। हम दिल्ली में रह रहे हैं, हमारे यहाँ की अलग है, उत्तर भारत में जाएंगे वहाँ की अलग है, आप दक्षिण में जाएंगे तो वहाँ की अलग है, तो ये चीज़ें बदलती हैं, वो आप अपडेट कर लें। बाकी ये करंट अफेयर सभी को हेल्प करेगी, तो उससे आप निश्चिंत रहें। जैसे कि ये अपना यूपीपीसीएस स्पेशल का हो गया कि भाई अगर आए एग्जाम में कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहाँ पर उत्तर भारत के पहले डाटा सेंटर का उद्घाटन किया, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है ये किया है ग्रेटर नोएडा में। कहाँ पर किया है दोस्तों? ये किया है ग्रेटर नोएडा में। तो ये आपको एकदम से ध्यान में रखना है। ये अपना ये क्वेश्चन तैयार हो गया। अब मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पे, जो कि है हाल ही में किस देश ने अपनी नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति जारी की। क्या है दोस्तों क्वेश्चन? हाल ही में किस देश ने अपनी नई अपनी नई राष्ट्रीय सुरक्षा नेशनल सिक्योरिटी नेशनल सिक्योरिटी की रणनीति जारी की, रणनीति बनाई है उन्होंने एक, तो वो किस देश ने बनाई है? तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, तीन चार ऑप्शन में होंगे जैसे फ्रांस, यूएसए, जर्मनी, यूके। तो आपको ध्यान रखना है हाल ही में यूएसए ने नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति अपनी बनाई है, तो आपको ये ध्यान में एकदम रखना है या जारी की है। ऐसा आएगा हाल ही में किस देश ने अपनी नई राष्ट्रीय, आपको तो फोकस जाना चाहिए कि नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति के बारे में बात की गई है, तो ये किसने जारी की है, तो आपको ध्यान में रखना है ये जारी की है यूएसए ने। तो ये अपना क्वेश्चन तैयार हो गया। दोस्तों एक क्वेश्चन ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, अभी आपको पता है इंटरनेट के बारे में खबर, इंटरनेट के बारे में न्यूज़पेपर में आए दिन खबरें छपती रहती हैं। मैंने पिछली क्लास में भी आपको कराया था कि अभी भारत में 5G internet की सुरक्षा, जो 5G internet है उसकी सुविधा उपलब्ध करा दी गई है। तो ये कब से कराई गई है? तो ये अक्टूबर सन 2022 से ही स्टार्ट की गई है। तो आपको दोस्तों अगर कर, करंट अफेयर से सारी जो भी अभी महत्वपूर्ण चीज़ें हुई हैं अक्टूबर में या सितंबर में, इनसे अपडेट रहना है तो मेरी क्लासेस देखनी है करंट अफेयर की। वहाँ पर जितनी भी दोस्तों महत्वपूर्ण खबरें होती हैं, जो भी एग्ज़ाम में आने वाली होती हैं, वो मैंने सारी कवर कराई है। तो आपको E P S by Preeti Singh पर जाकर सर्च करना है और वहाँ पर प्लेलिस्ट पड़ी हुई है मेरी करंट अफेयर की आठ क्लासेस ले चुकी हूँ मैं, तो सारी क्लासेस आपको देखना है। और दोस्तों वो ऐसे ही मैंने क्लासेस नहीं बनाई है, काफ़ी रिसर्च करके, क्योंकि आप सभी को पता है मैंने UPPCS के टेन ईयर के पेपर सोल्व कर रखे हैं, यूपीएससी के सोल्व कर रखे हैं, तो मुझे आइडिया है कहाँ से क्वेश्चन जनरेट होते हैं, तो मैं उसी के बेस पर जो महत्वपूर्ण खबरें होती हैं वो आपके लिए लेकर आती हूँ। अभी देखो जैसे इंटरनेट डे है, इससे दोस्तों क्वेश्चन बने ही गए ही बनेगा यूपीएससी में नहीं तो आपको किसी ना किसी स्टेट PCS में ज़रूर ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्या है? अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट डे प्रतिवर्ष एवरी ईयर मनाया जाता है। तो ये कब मनाया जाता है? क्या है दोस्तों क्वेश्चन? क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय इंटर इंटरनेट डे। राष्ट्रीय इंटरनेट डे नहीं पूछा, ये ध्यान रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय पूछा है, नेशनली नहीं पूछा, इंटरनेशनली पूछा है। इंटरनेशनल इंटर इंटरनेट डे कब मनाया जाता है? एवरी ईयर, मतलब प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट डे कब मनाया जाता है? तो ये आपको ध्यान रखना है, ये मनाया जाता है दोस्तों उनतीस अक्टूबर को। कब? उनतीस अक्टूबर को। दोस्तों मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस पे दोस्तों आप थ्री स्टार लगा लेना, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको किसी ना किसी इवन यूपीएससी लेवल तक ये आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, यूपीएससी आईएएस तक ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। और PCS की तो बात ही अलग है, जब यूपीएससी लेवल तक आएगा तो किसी ना किसी स्टेट PCS में भी आपको ये डायरेक्ट क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्या है, क्या है दोस्तों क्वेश्चन? रूस प्लस बेलारूस के बाद, रूस प्लस बेलारूस के बाद अब किस देश को नोबेल पुरस्कार समारोह से बाहर, आपको बाहर पे फोकस करना है अगर आए कि रूस और बेलारूस, आपको ये ध्यान रखना है रूस और बेलारूस तो पहले से ही बाहर है, किससे बाहर है? नोबेल पुरस्कार समारोह में वो भाग नहीं ले सकते हैं। अगर आए नोबेल पुरस्कार समारोह से बाहर कौन-कौन से देश हैं, तो आपको तीन ध्यान रखना है, रूस, बेलारूस, रूस, बेलारूस और अभी हाल ही में कौन कर, कर दिया गया बाहर? ईरान। अगर हाल ही में पूछे क्वेश्चन कैसे, हाल ही में रूस प्लस बेलारूस के बाद अब किस देश को नोबेल पुरस्कार समारोह से बाहर कर दिया गया है? तो तीन चार ऑप्शन में होंगे ईरान, जर्मनी, फ्रांस, ऐसे करके। तो आपको ध्यान रखना है हाल ही में किसको किया गया है, हाल ही में किया गया है दोस्तों ईरान को। और अगर तीन दे दें कि किस किस को, किस किस को नोबेल पुरस्कार समारोह से बाहर किया, किया गया है या कौन-कौन इससे बाहर है, तो आपको ध्यान रखना है रूस हो गया पहला, सेकंड हो गया बेलारूस और थर्ड हो गया ये अपना ईरान। तो आपको ये तीनों याद रखने हैं कि ये तीनों नोबेल पुरस्कार जो समारोह होता है उसमें भाग नहीं ले सकते, उससे ये बाहर कर दिए गए हैं। तो ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आपको पता है नोबेल पुरस्कार से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलता है कि नोबेल पुरस्कार किसको मिला। अभी ये चर्चा में है कि बाहर कर दिया है तो कौन-कौन सी कंट्री को किया है, आपको ये ध्यान रखना है रूस को, रूस, बेलारूस और थर्ड अपना भी हाल ही में ये ईरान। <clears throat> तो दोस्तों आपको ये तीनों चीज़ें ध्यान में रखनी है, तीनों नाम एकदम बैठा लेना है माइंड में। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है ये सैन्य अभ्यास। आपको मैं बता दूं सैन्य अभ्यास से दोस्तों PCS हो, UPSC हो, इन एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। कैसे जो ये नौसेना अभियान होते हैं ये किस किस के साथ हुए, जैसे भारत और बांग्लादेश के साथ कौन सा संयुक्त अभ्यास है, भारत और सिंगापुर के साथ कौन सा संयुक्त अभ्यास है। तो दोस्तों ये सारे जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण, क्योंकि इतने सारे हैं, कम से कम 20-25 सैन्य अभ्यास हैं, तो आप सारे याद नहीं कर सकते। जो महत्वपूर्ण है, जो एग्जाम में पूछे गए हैं और जो पूछने की संभावना है दोस्तों, कम से कम पंद्रह पंद्रह तक तो अपने को याद ही होनी चाहिए कि श्रीलंका के साथ कौन सा सैन्य अभ्यास है, रूस के साथ कौन सा है, उज्बेकिस्तान के साथ कौन सा है, अपने बांग्लादेश के साथ कौन सा है, श्रीलंका के साथ कौन सा है। तो दोस्तों आज मैं जितने भी महत्वपूर्ण संयुक्त सैन्य अभ्यास है वो आपको कराऊंगी और जो बच जाएंगे मैं वो आपको नेक्स्ट क्लास में कवर करा दूंगी। अभी हाल ही में चर्चा में दोस्तों ये था भारत प्लस सिंगापुर नौसेना के बीच अक्टूबर अक्टूबर क्योंकि ये अक्टूबर अक्टूबर की खबर है तो इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि भारत और सिंगापुर सेनाओं के बीच अक्टूबर सन 2022 को द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास हुआ, उसका क्या नाम है। तो दोस्तों आपको याद रखना है जहां भी भारत और सिंगापुर का संयुक्त सैन्य अभ्यास पूछे, क्या भारत और सिंगापुर की नौसेना के बीच सैन्य अभ्यास पूछे तो ये कौन सा है दोस्तों, भारत और सिंगापुर के बीच है सिमबैक्स। क्या दोस्तों, सिमबैक्स। बस आपको सिम सिमबैक्स याद रखना है। भारत और सिंगापुर आए और सैन्य अभ्यास आए तो आपको ध्यान रखना है इन दोनों के बीच हुआ है सिमबैक्स। अब दोस्तों ये तो हो गया सन अक्टूबर सन 2022 वाला, तो इसलिए ये महत्वपूर्ण है। अब जब तक जून में पेपर है तो जब तक तो पता नहीं कितने हो जाएंगे, तो साथ साथ कवर करते हुए भी चलेंगे। अभी जो महत्वपूर्ण है वो भी मैं आपको करा देती हूँ, जैसे कि एक्स दस्तलिक, एक्स एक्स डस्टलिक, एक्स डस्टलिक थर्ड, थर्ड सन 2022 में हुआ। एक्स डस्ट लीक थर्ड सन 2022 में। ये अगर डस्ट लीक आए दोस्तों तो डस्ट लीक आते ही आपको समझ जाना है कि ये भारत का उज्बेकिस्तान के साथ सैन्य अभ्यास है। डस्ट, डस्ट लीक आते ही आपको समझ जाना है कि ये भारत और उज्बेकिस्तान के साथ सैन्य अभ्यास है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और धर्म गार्जियन आ जाए, धर्म गार्जियन आ जाए तो दोस्तों आपको एक ही चीज़ याद रखनी है कि भारत का श्रीलंका के साथ ये सैन्य अभ्यास है। कौन सा? धर्म गार्जियन। किसके, किस किस के साथ है ये? भारत का किसके साथ है? ये है दोस्तों भारत का, ये अपना श्रीलंका, भारत का श्रीलंका के साथ अपना है ये सैन्य अभ्यास। धर्म गार्जियन आए तो आपको ध्यान रखना है, मैप के थ्रू समझाया आपको कि धर्म गार्जियन आए तो भारत का श्रीलंका के साथ ये सैन्य अभ्यास है। दोस्तों मैं यही सोचती हूँ मैपिंग से दोस्तों, अभी तो हम जैसे कि करंट अफेयर कर रहे हैं, फिर भी मैं मैपिंग से बता देती हूँ कौन सा स्टेट कहाँ पर लोकेटेड है। और जब मैं पॉलिटी करा रही हूँ, पॉलिटी में तो इतनी आवश्यकता नहीं होती है मैप की, जैसे पर मैं करा रही हूँ, जैसे पॉलिटी आपको पता है वो भी मैं UPSC PCS के लिए 360 डिग्री से करा रही हूँ कि कोई भी हम टॉपिक लेते हैं तो उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी देती हूँ, जो ना सिर्फ पीटी पास करने में हमारी हेल्प करेगी बल्कि उससे हम अपने मेंस आंसर राइटिंग में भी अपनी हेल्प लेके और एक अच्छा आंसर लिख सकते हैं। बाकी दोस्तों अभी मैं आपको सबसे अच्छी बात यह है कि मैं ये सोच रही हूँ कि एक सब्जेक्ट और स्टार्ट कर देती हूँ, तो मैं मंडे से ज्योग्राफी स्टार्ट कर दूँगी। वो दोस्तों हम एक तो मैपिंग से करेंगे, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि ज्योग्राफी पूरी मैप पे बेस है। अगर ज्योग्राफी में आप मैप को अच्छे से समझ लेते हैं ना तो आप एग्ज़ाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, क्योंकि अगर आप वैसे फैक्ट्स भूल जाते हैं, अगर आपके माइंड में मैप छपा है तो आपके सारी चीज़ें मतलब कैसे भी क्वेश्चन घुमा फिरा के आपको पता होगा कौन सा स्टेट कहाँ पर लोकेटेड, लोकेटेड है, किसकी बाउंड्री किससे टच हो रही है, कितनी टच हो रही है। तो दोस्तों ज्योग्राफी तो पूरा मैप का खेल है, तो मंडे से हम ज्योग्राफी एकदम मैप से समझेंगे और आप भी जब ज्योग्राफी मेरे साथ करेंगे मैप से तो आपको भी बहुत मज़ा आने वाला है। और दोस्तों यही कहूँगी कि मैप को आपको अपने जैसे जो आपका स्टडी रूम है वहाँ पर एक तो भारत का मैप लगा लें और एक वर्ल्ड का मैप लगा लें। उससे क्या, जैसे आप निकलते बढ़ते हैं या फिर चाय पी रहे हैं, घूम रहे हैं अपने रूम में, तो मैप को आपको एकदम अच्छे से अपने माइंड में बैठा लेना है। तो उसी से दोस्तों ज्योग्राफी में बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। ना ही अगर आप ये ना करें तो अपने फ़ोन की जो स्क्रीन होती है उस पर लगा ले, उसको जैसे आप खोलेंगे फ़ोन तो सीधा मैप में नज़र जाएगी, तो बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसे भी ध्यान हो जाएगी। तो वो कैसे आपको मंडे से मैं ज्योग्राफी पढ़ाऊँगी तो तब समझाऊँगी कि आप ज्योग्राफी को कैसे एक इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के तौर पर कर सकते हैं और बहुत अच्छा सब्जेक्ट है वो। तो आप मंडे से मेरे साथ जुड़ना ज्योग्राफी में। अभी तो हम ये कर रहे हैं, जैसे कि मैंने बताया धर्म गार्जियन, तो दोस्तों ये किसका, भारत का किसके साथ है, तो ये धर्म गार्जियन आए तो आपको लगाना है कि भारत का श्रीलंका के साथ ये सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट दोस्तों है अजय वॉरियर। अजय वॉरियर जो दोस्तों ये धर्म गार्जियन और डस्ट लिख का है दोस्तों, ये यूपीपीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन, सैन्य अभ्यास है तो इसलिए मैं करा रही हूँ। ये दोनों पीवाईक्यू में पूछे गए हैं। अब ज़रूरी तो नहीं पीवाईक्यू हर साल रिपीट होते हैं, एक साल एक छोड़ के होते हैं, या फिर जैसे इन दोनों से पूछे जा चुके हैं तो जो अब महत्वपूर्ण है हम वो कर लेते हैं, क्या पता उनसे आ जाए। अभी जैसे अजय वॉरियर भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मुझे महत्वपूर्ण लगता है क्योंकि ये है भारत का यूके के साथ, भारत का यूके के साथ, तो आपको ये ध्यान रखना है। मित्र शक्ति दोस्तों ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मित्र शक्ति, मित्र शक्ति आठवां सन 2021 का, तो ये किसके साथ है, भारत का। अगर मित्र शक्ति आए तो ये भी दोस्तों भारत और श्रीलंका के बीच ही है। श्रीलंका के साथ अपने दो हो गए, एक तो ये हो गया अपना धर्म गार्जियन, कौन कौन से, धर्म गार्जियन, और सेकंड अपना ये मित्र शक्ति। अगर मित्र शक्ति आए या धर्म गार्जियन आए तो आपको भारत का श्रीलंका के साथ सैन्य अभ्यास लगाना है। ऐसे आएगा जैसे मित्र शक्ति है तो तीन चार ऑप्शन में दे देंगे, भारत का श्रीलंका, भारत प्लस श्रीलंका, या भारत और श्रीलंका, भारत और बांग्लादेश, भारत और यूके, ऐसे देंगे। तो आपको ध्यान रखना है धर्म गार्जियन और अपना मित्र शक्ति, ये भारत का किसके साथ सैन्य अभ्यास है, तो दोस्तों ये है भारत का श्रीलंका के साथ, तो ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों ये भी ये <clears throat> किसी ना किसी पीसीएस में मैंने प्रीवियस ईयर में जैसे पेपर होते हैं तो मैंने जैसे एनालाइज देखती हूँ तो मेरे को ध्यान आ रहा है ये किसी ना किसी पीसीएस में ही पूछा गया है एक्स संप्रीति, क्योंकि यूपी का तो मेरे को ध्यान है पक्का कि जो ये डस्ट लिक वाला है धर्म गार्जियन, क्योंकि मैंने यूपी पीसीएस दिया तो मुझे पता है, मैंने प्रीवियस ईयर भी कर रखे हैं, लेकिन ये किसी ना किसी प्रीवियस ईयर में आ, ये अपना स्टेट पीसीएस में पूछा गया है धर्म, ये अपना एक्स संप्रीति, एक्स संप्रीति। अब इसको आप कैसे ध्यान रखोगे, ऐसे ध्यान रख लेना, हमारी मैम का नाम ही संप्रीति मतलब प्रीति है, संप्रीति स लगा देना, संप्रीति लगा देना। तो ये किसके साथ है, तो ये है भारत का बांग्लादेश के साथ। किसके साथ दोस्तों, ये है भारत का। ऐसे आप नाम से भी रिलेट करके किसी के फ्रेंड का नाम होगा प्रीति, या प्रीति मैम के नाम से ध्यान रख लेना, या किसी की फैमिली में नाम होता है तो ऐसे याद रखना। जो एक्स संप्रीति है ये भारत का किसके साथ सैन्य अभ्यास है, तो आपको ध्यान रखना है जहाँ भी एक्स संप्रीति आए तो भारत का बांग्लादेश के साथ ये सैन्य अभ्यास है। तो दोस्तों ये थे आज के जो अपने मैंने ये ले लिया, अपने जो नौसेना से हैं, कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं पी वाई क्यू में वो भी कराए और जो आने की संभावना है वो भी। इससे चार पांच और बचे हैं, क्योंकि ये तो बहुत, ये बहुत, ये सारे दोस्तों एकदम आप इस पे तो आप फोर स्टार लगा लो, क्योंकि ये किसी ना किसी पी पी वाई क्यू में पूछे गए हैं, तो ये तो सारे हैं ही महत्वपूर्ण। बाकी जो चार पाँच और बचे हैं उनको मैं नेक्स्ट क्लास में करा दूँगी। अभी जैसे दोस्तों एक क्वेश्चन और है, अभी दो तीन बचे हैं, ये कराती हूँ। राष्ट्रीय एकता दिवस, क्या दोस्तों राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो सभी को पता होगा, राष्ट्रीय एकता दिवस दोस्तों इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। कब? नेशनल यूनिटी डे, क्या इंग्लिश में क्या है? नेशनल यूनिटी डे, यूनिटी एकता को हम यूनिटी कहते हैं ना। राष्ट्रीय यूनिटी डे कब, मतलब नेशनल यूनिटी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो आपको ध्यान रखना है इकतीस अक्टूबर को किया जाता है। अब ऐसे भी आ सकता है कि जो सन 2022 में राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया गया या सेलिब्रेट किया गया तो वो कौन से नंबर का था, तो आपको ध्यान रखना है। ऐसे आ जाएंगे 145, 144, 143 या 150 या एक सौ सैंतालीस। तो आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि जो अभी नेशनल यूनिटी डे मनाया गया है अक्टूबर में, जो कि मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को, वो कौन से नंबर का था? तो दोस्तों वो था एक सौ सैंतालीसवां, मतलब कि one four seven, one four seventh number का। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब ये तो पता चल गया कब मनाया जाता है और अभी कौन से नंबर का था सन 2022 वाला। एक कि भाई ये मनाया क्यों जाता है ये भी हमें पता होना चाहिए, ये तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि ठीक है यूनिटी डे जो है ये अपना मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। बहुत मेरे दोस्त जो हैं तैयारी कर रहे हैं उनको पता होगा डायरेक्ट, लेकिन किन्हीं को नहीं पता होगा तो उनको अब जानकारी हो जाएगी कि मैम ने बताया था इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। अब ये सन दो हज़ार बाईस वाला कौन से नंबर का था वो भी बता दिया, वन फोर सेवन नंबर का था। अब आखिरकार ये मनाया क्यों जाता है राष्ट्रीय, ऐसी क्या ज़रूरत कि भाई नेशनल यूनिटी डे बनाने की ज़रूरत हुई। तो दोस्तों ये किस महापुरुष की जयंती पर मनाया जाता है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो राष्ट्रीय एकता दिवस है, नेशनल यूनिटी डे है, तो वो किस महापुरुष की जयंती पर मनाया जाता है। तो दोस्तों तीन चार ऑप्शन में होंगे, आपको एक ही ध्यान रखना है, ये मनाया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर। कब दोस्तों? सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर। और आप सभी को पता होगा, इससे एक डायरेक्ट क्वेश्चन ये बनता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल आ, कैसे व्यक्ति थे, मतलब ऐसे आएगा लौह पुरुष थे, ये थे, या लौह पुरुष, लौह पुरुष के नाम से किन्हें जाना जाता है। ऐसे भी क्वेश्चन फ्रेम होता है कि लौह पुरुष के नाम से किन्हें जाना जाता है। ऐसे दे देंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, दो भगत सिंह, ऐसे चार पांच ऑप्शन, चार ऑप्शन देंगे आपको तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो आपको ये भी ध्यान रखना है जो लौह पुरुष है वो किन्हें कि, किन्हें मतलब लौह पुरुष के नाम से किन्हें जाना जाता है। तो दोस्तों भारत के लौह पुरुष कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। तो दोस्तों देखो बोर्ड पे एक लिमिटेशन है, आपको पता है, ऐसा लगता होगा सात आठ क्वेश्चन ही है, लेकिन जब दोस्तों मैं पढ़ाती हूँ आपको पता है प्रीति मैम के पढ़ाने का तरीका कैसे 360 से अपन पढ़ते हैं कि एक चीज़ अगर मुझे लगा कि राष्ट्रीय एकता दिवस है, इसके बारे में मैं क्वेश्चन बने हैं, क्योंकि मुझे पता है डिमांड यूपी UPPCS की, स्टेट PCS की, तो अगर जैसे PYQ में पूछे गए हैं डायरेक्ट कि कब मनाया जाता है तो इकतीस अक्टूबर को, लेकिन ज़रूरी थोड़ी ना ऐसे ही है, तो कैसे आ सकते हैं, ये कितने नंबर का था करंट का, तो दोस्तों ये हो गया कि भाई ये कितने नंबर का था, ठीक है, तो हमें पता चल गया, लेकिन इसके बारे में जितनी जानकारी थी मैंने आपको दे दी। अब दोस्तों मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है आज का लास्ट क्वेश्चन। यह है हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद, जिसे कि हम कहते हैं UNSC, क्या दोस्तों हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद मतलब कि यूएनएससी की अध्यक्षता ग्रहण करेगा? तो दोस्तों ये ग्रहण करेगा घाना। तीन चार ऑप्शन में होंगे तो आपको ध्यान रखना है अभी हाल ही में कौन सा ऐसा देश है जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा सिक्योरिटी, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण करेगा। तो दोस्तों आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है, ये करेगा अपना घाना। अब दोस्तों इसका भी पोस्टमार्टम कर देते हैं एकदम 360 डिग्री से कि यूएनएससी से कैसा भी क्वेश्चन है, ये तो अपना करंट का हो गया। अब इसके बारे में और जानकारी मैं आपको देती हूँ। देखो यूएनएससी, इसको इंग्लिश में यूएनएससी कहते हैं, हिंदी में क्या हो गया संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी। दोस्तों यूएनएससी कई बार होता है कि इसके डायरेक्ट फुल फॉर्म आ जाती है, क्या इसकी डायरेक्ट फुल फॉर्म आ जाती है, तो आपको ध्यान होना चाहिए कि यूएनएससी की फुल फॉर्म है यूनाइटेड, यू से यूनाइटेड, एन से नेशन, एस से सिक्योरिटी और ये अपना काउंसिल। क्या दोस्तों United Nation, United Nation Security Council. अब ये तो हमें फुल फॉर्म पता चल गया कि अगर फुल फॉर्म आएगी तो हम बता देंगे कि भाई ये है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, क्योंकि सुरक्षा परिषद है ये। अब दोस्तों ये इसकी स्थापना कब हुई, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है इसकी स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1945 में। कब दोस्तों 1945 में। अब इसका हेडक्वार्टर आपको पता है मुख्यालय तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे वो वर्ल्ड बैंक का हो, आईएमएफ का हो या किसी और जो जैसे डब्ल्यूटीओ हो गया, इन सब का हो, गैट का हो गया। तो आपको दोस्तों मुख्यालय से तो क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में, चाहे वो UPSC level हो, UPPCS का लेवल हो या फिर अदर PCS का, आपको देखने को मिलता ही है। तो साथ साथ हम जैसे जो भी चर्चा में होते हैं तो उसके हेडक्वार्टर और उसकी स्थापना दिवस कवर करते हुए चल रहे हैं। तो जैसे अभी इसका है तो आपको ध्यान रखना है यूएनएससी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। एचक्यू, मैंने एचक्यू जहाँ पर लिखूँ तो आपको समझना है कि मैम का ये है कि एचक्यू का मतलब हेडक्वार्टर मुख्यालय। तो ये मुख्यालय कहाँ पर है यूएनएससी का, तो दोस्तों ये है न्यूयॉर्क में। कहाँ पर दोस्तों, ये है न्यूयॉर्क में। और अब इसका लास्ट है कि ये तो पता चल गया इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसकी स्थापना कब हुई, इसकी फुल फॉर्म क्या है। अब सबसे महत्वपूर्ण एक क्वेश्चन है जो कि यूपीएससी तक पूछा जाता है, ऐसे पूछ लेते हैं यूएनएससी।
की जो टोटल मेंबर कंट्री है वो कितनी है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है इसमें पांच परमानेंट मेंबर हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है ये कौन-कौन से हैं। तो इनका डायरेक्ट नाम भी पूछ लेते हैं या नाम ही पूछते हैं कि ये इनमें कौन-कौन ऐसे आ जाएगा, इनमें कौन-कौन शामिल है या इनमें से कौन सम्मिलित नहीं है। तो दोस्तों आपको पांच ध्यान रखनी है जो कि शामिल है और नहीं है तो हम निकाल ही देंगे। अगर हमें याद है कि है कौन सी है और फिर नहीं है तो जो, जो अपने को याद है वो तो है, और जो नहीं है ऑप्शन में दिखेगा कि अच्छा अपना ये क्या फ्रांस तो है अपना, जैसे श्रीलंका को लगा लो, ठीक है। तो अगर वो ऑप्शन में आएगा कि ये तो है नहीं, हमें तो पांच याद है कि ये है, तो है कौन सी वो देख लो, USA, UK, USA, UK, China, Russia, France. क्या दोस्तों, USA, UK, China, Russia, France, ये यूएनएससी की पांच मेंबर कंट्री है। तो दोस्तों ये थी आज की करंट अफेयर की क्लास। I hope आपको मेरी करंट अफेयर की क्लास से काफ़ी मदद मिल रही होगी। दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि, अ, मतलब एक एक्स एस्पिरेंट जो है, एक स्टूडेंट है जो कि यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, उनका था कि मैम आप जैसे दैनिक जागरण हैं या फिर देखो दोस्तों मैं, मैं दोनों लैंग्वेज में कंफर्ट हूँ, ज़्यादा मैं हिंदी भाषा में कंफर्ट हूँ, लेकिन मैं इंग्लिश को भी बैरियर नहीं मानती, मैं उसे भी एक लैंग्वेज के तौर पर लेती हूँ कि हमें इंग्लिश इतनी आनी चाहिए कि हम समझ पाएँ, ठीक है। और बेशक हम इंग्लिश में मतलब जवाब नहीं दे पाते, लेकिन इतना होना चाहिए कि हम समझ पाए। इतना हो कि अगर संविधान है तो हमें ये पता हो कि उसको इंग्लिश में कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, या पार्लियामेंट है तो उसको हिंदी में, या संसद है तो उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो दोस्तों मैं यही कहूँगी कि किसी भी लैंग्वेज को आप बैरियर ना बनाएं, समझने की कोशिश करें। अब जैसे वो स्टूडेंट है हिंदी मीडियम से हैं, वो कह रहे थे कि मैम आप दैनिक जागरण से कराएं। मैं दैनिक जागरण से कल से जैसी आपकी कमेंट प्रतिक्रिया होगी मैं वैसे ही रिस्पॉन्स करूंगी आपको। अगर आप चाहते हैं, आपको मेरा ये फॉर्मेट सही लग रहा है कि भाई इससे क्वेश्चन बन जाएंगे और हम क्वेश्चन के फॉर्म में कर रहे हैं, बाकी ये तो मैम 360 डिग्री से हमें कवर कराती हुई चल रही है कि भाई ये यूपीएससी में ऐसे पूछेंगे, UPPCS में ऐसे पूछेंगे, अदर जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है उनको भी हेल्प कर जाएंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं चर्चा विस्तार से चर्चा करूँ किसी टॉपिक पे, जैसे कि दिन में चार से पांच खबरें ऐसी होती हैं कि जो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होती हैं नेशनली या इंटरनेशनली, तो वो भी मेरे को कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कराने में। मैं न्यूज़पेपर तो पढ़ती हूँ, दैनिक जागरण पढ़ती हूँ और अपना इंग्लिश का भी देख लेती हूँ कि नवभारत टाइम्स में क्या चल रहा है। तो एडिटोरियल मैं वहाँ से लेके जो भी मेरे को इम्पोर्ट महत्वपूर्ण लगेगा तो मैं आपको बोर्ड पे करा दूँगी। तो वो आपकी प्रतिक्रिया पे डिपेंड करेगा। आप मुझे कमेंट करके बताना कि मैम यही मेथड ठीक है या फिर आप डिटेल में चार पांच खबरें ले लेंगे जो महत्वपूर्ण होंगी दिन की, तो उसको मैं विस्तार से आपको समझा दूँगी पॉइंट टू पॉइंट। तो दोस्तों I hope आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अब समझ में आने लग गया होगा कि मैम बहुत ही अच्छे जैसे भी है 360 डिग्री से अच्छा समझा रही हैं, सारी डिटेल हमें दे देती हैं, ना सिर्फ हमारा करंट अफेयर कवर हो रहा है बल्कि हमारा जो स्टैटिक है। अब जैसे ये स्थापना दिवस है तो ये तो अपना स्टैटिक हो गया कि भाई इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये स्टैटिक का पार्ट हो गया। अब करंट में कैसे पूछते हैं वो भी मैं कराते हुए चल रही हूँ। लेकिन अगर आप करंट में यही चाहते हैं कि मैं यूपीएससी और PCS के लिए डिटेल में थोड़ी चीज़ें बताऊँ और, और चर्चा करूँ, दैनिक जागरण के जो एडिटोरियल के पेज होते हैं या महत्वपूर्ण उसमें खबरें होती हैं तो वो भी मैं करा दूँगी। तो दोस्तों यही है, अंत में यही कहूँगी कि अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें, अपनी पढ़ाई को हंड्रेड परसेंट दें, अपनी बस आपको ये रहना है कि अपनी पढ़ाई के प्रति ईमानदार रहे। और मैं गारंटी लेती हूँ अगर आप अपनी पढ़ाई के प्रति ईमानदार हैं ना दोस्तों, तो आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि जब आप अपनी पढ़ाई को हंड्रेड परसेंट देते हैं तो आपको पता होता है कि हो जाएगा। क्योंकि जब आप पढ़ाई को हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे, फिफ्टी परसेंट देंगे, तो मन में डाउट रहेगा कि होगा नहीं होगा। लेकिन एक बार करके देखो, अपनी पढ़ाई को एक दो महीने एकदम हंड्रेड परसेंट देकर देखो, आपको खुद फील होगा कि हम पहले कहाँ थे और आज हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। तो दोस्तों मोटिवेशन का तो यही है कि सेल्फ मोटिवेशन बहुत ही ज़रूरी होता है। मैं आपको मोटिवेट कर सकती हूँ, आप कितने दो दिन रहेंगे, चार दिन रहेंगे, लेकिन हर स्टूडेंट की लाइफ में है कि मतलब एक हफ्ते बाद यही लगता है कि होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों वो होगा या नहीं होगा, इसको आपको अगर अपने मन से निकालना है तो अपने लिए टारगेट सेट करें, अपने अंदर से मोटिवेशन लाए कि भाई हमें सरकारी नौकरी क्यों चाहिए, अगर आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है तो क्यों बनना है, उस क्यों को तलाशें। सबसे बड़ी मोटिवेशन तो दोस्तों मैं यही कहूँगी आपकी फैमिली होनी चाहिए कि हर कोई इतना स्ट्रोंग नहीं है, किसी को पावर के लिए बनना है, किसी की फाइनेंशियली स्थिति सही नहीं होती है, वित्तीय जो संसाधन है इतने नहीं होते हैं, या उन्होंने बहुत सारे सेक्रीफाइस किए होते हैं लाइफ में कि भाई उन्हें ऐसी लाइफ जीनी है, सबके अपने। तो आप ना अपना एकदम पहचाने कि आपको ये क्यों करना है। अगर आपने ये पहचान लिया ना कि आपको आईएएस इसलिए बनना है, आईपीएस इसलिए बनना है, एसडीएम इसलिए बनना है, अपने फैमिली को प्राउड फील कराना है, या हमने जिस स्थिति को सहा है आगे वाली पीढ़ी उसको ना सहे, तो दोस्तों आपको ना कोई नहीं रोक सकता, कोई भी ना। फिर आपको किसी मोटिवेशनल स्पीकर की ज़रूरत है ना ही कुछ, वो फिर एकदम अंदर से आग जलेगी कि हमें इसलिए करना है, हमें इसलिए पढ़ना है। और दोस्तों सच में अगर आप एक दो साल अपनी पढ़ाई को दे देंगे ना तो आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। अंत में दोस्तों यही है कि मैं आपको बोलती हूँ कि बेशक लाइक ना करें, जब पसंद आएगा तरीका तो दोस्तों खुद निकलता है कि यार मैम इतना मेहनत कर रही हैं, इतने अच्छे से सोचती हैं कि यार मैं कैसे इफेक्टिव क्लास बनाऊं, कैसे और जानकारी बच्चों को दूं, तो तब आप लाइक करें जब आपको मेरा तरीका अच्छा लगेगा। लेकिन दोस्तों शेयर के लिए ज़रूर बोलूँगी, सब्सक्राइब के लिए बोलूँगी कि आपकी मदद होगी इससे। आप अभी अगर बहुत से लोग करंट अफेयर की क्लास में मुझे इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, मतलब 300-400 लोग ही देख रहे हैं, जबकि मेरे साथ यूट्यूब फैमिली इतनी जुड़ी हुई है, तेईस हज़ार लोग जुड़े हुए हैं मेरे साथ। तो उनमें से मैं चाहती हूँ कि कम से कम ज़्यादा नहीं तो दो तीन हज़ार बच्चे तो देखें, वो देखेंगे तो दोस्तों आपको काफ़ी मदद होगी। और आप जैसे आप अगर चलो मैं ये मान रही हूँ तीन सौ बच्चे भी जुड़े हैं, क्योंकि तीन सौ चार सौ व्यूज़ होते हैं करंट अफेयर पे। बाकी जो मेरे यूपीएससी की और PCS की क्लास है जिसमें कि मैं पॉलिटी जीएस सेकंड स्टार्ट किया, उसमें अच्छी खासी प्रतिक्रिया है, दो दो हज़ार बच्चे देख रहे हैं। तो अगर वो दो हज़ार बच्चे और आप बच्चे और बच्चों को शेयर करेंगे, एक बच्चा अगर दस बच्चों को भी शेयर करता है तो दोस्तों ये वीडियो मेरे गाँव गाँव तक पहुँच सकते हैं और हम सबकी मदद कर सकते हैं। दोस्तों हर कोई दैनिक जागरण नहीं खरीद सकता, ठीक है, हमें लगता होगा पाँच छः रुपये का ही तो आता है, हर कोई खरीद सकता है, लेकिन नहीं, महीने का वो भी आपको पता है कि कितना पड़ जाता है, तो हर कोई बच्चा नहीं अफोर्ड कर सकता। तो मैं अगर सारी चीज़ें यहाँ पर आपको उपलब्ध करा रही हूँ, एकदम इस पे वर्क करना पड़ता है, सोचना पड़ता है कि यहाँ कहाँ से क्वेश्चन जनरेट हुए हैं, कहाँ से बन सकते हैं। तो दोस्तों क्या जा रहा है हमारा, सिर्फ शेयर ही तो करना है। आप वैसे भी तो वीडियो जो होती है वो शेयर करते हैं, इससे अच्छा है कि आप पढ़ाई की करें, अपने दोस्त जो आपके तैयारी, मैं ऐसे नहीं कह रही कि जो एक बच्चा तैयारी नहीं कर रहा आप उसको कर दें या फैमिली में किसी को भी कर दें, एटलीस्ट जो बच्चे दोस्तों तैयारी कर रहे हैं, रिक्वेस्ट वही है, उनको मेरी वीडियो शेयर करें ताकि वो देखें और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। और जो उनका मैं कहती हूँ I S, I P S और जो एक एस डी एम बनने का या कोई भी सरकारी नौकरी पाने का सपना है वो उसे साकार करें और हम उनकी जो उनका सपना है उसमें थोड़ा सा योगदान दे पाए। तो धन्यवाद दोस्तों, कल मिलते हैं। आप मुझे मैसेज करके ज़रूर बताएं कि मैं आप, आप दैनिक जागरण से विस्तार से चर्चा करें या ये पैटर्न ठीक है। तो दोस्तों ये आपके कमेंट पर डिपेंड करेगा कि मैं कल कैसे अपनी क्लास फ्रेम करूँ। तो जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं कल की क्लास में।